TikTok
TikTok.
TikTok.
TikTok को भी भारत में बैन कर दिया गया है।
एक ऐसा प्लेटफॉर्म जिसके बारे में शायद ही कोई ऐसा होगा जिसने ना सुना हो। ये वही प्लेटफॉर्म है जिस पर आप सभी ने नाचते गाते कई सारे लोगों को जरूर देखा होगा। और 4 साल पहले तक तो भारत में इसका जो क्रेज़ है वो कुछ अलग ही लेवल का था। तब क्या बच्चे, क्या जवान, क्या बूढ़े, सब TikTok पर कुछ ज़्यादा ही बिजी थे। जो TikTok वाली कंपनी है उसके लिए सब कुछ सही जा रहा था, लेकिन फिर आया 2020, जिसमें सबसे पहले तो TikTok वर्सेस यूट्यूब का एक ई लफड़ा देखने को मिला। और फिर जून 2020 के बाद से तो भारत में TikTok ही देखने को नहीं मिला, क्योंकि 29 जून 2020 को भारत सरकार ने भारत की संप्रभुता, भारत की राष्ट्र सुरक्षा, इन सभी को ध्यान में रखते हुए 58 अदर चाइनीज़ ऐप्स के साथ TikTok को कम्प्लीटली बैन कर दिया। और TikTok पर जो भारत सरकार के बैन था, एक खास तौर पर पूर्वी लद्दाख में भारत और चीन के बीच क्लैशेस शुरू होने के बाद किया गया था। और पूर्वी लद्दाख के क्लैशेस के दौरान जहां एक तरफ ग्राउंड पर इंडियन आर्मी ने चाइनीज़ आर्मी को एक ऐसा सबक सिखाया जिसे वो कभी भी नहीं भूलेंगे, तो वहीं दूसरी तरफ डिजिटल की दुनिया में भारत सरकार ने TikTok जैसे बड़ी चाइनीज़ एप्लीकेशंस को कम्प्लीटली बैन करके चाइना पर एक डिजिटल सर्जिकल स्ट्राइक करी। और भारत सरकार की तरफ से बताया गया था कि इन चाइनीज़ एप्लीकेशंस को बैन करने का जो निर्णय लिया गया है तो वो भारत के 1.3 बिलियन सिटीजन्स के डेटा और प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करने के लिए है, क्योंकि ये एक चाइनीज़ एप्लीकेशन है और भारत का कई सारा सेंसिटिव डेटा इसके माध्यम से चीन के अथॉरिटीज़ के पास पहुंचने का भी एक बड़ा डर था। या फिर इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि भारत सरकार ने इस TikTok एप्लीकेशन से उत्पन्न होने वाले एक बड़े खतरे को पहले ही भांप लिया था और इसलिए इतने बड़े प्लेटफॉर्म को बैन करने वाला भारत पहला देश भी बना। और फिर भारत के बाद और भी कई सारे देश सामने आए जिन्होंने TikTok से जुड़े हुए सिक्योरिटी कंसर्न्स को पहचाना और उसको कम्प्लीटली या फिर पार्शियली बैन करने का फैसला लिया। तो आज के एपिसोड में हम ये जानेंगे कि इस TikTok जैसे एप्लीकेशन को बैन करना जरूरी क्यों है, इससे किस किस तरह का खतरा है और इसको बैन करना किस तरह से चाइना की कम्युनिस्ट गवर्नमेंट के लिए एक बड़े झटके की तरह है। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। स्वागत है आप सभी का डिफेंस ज्ञान सीरीज के एपिसोड में। So without wasting any time, let's begin. तो अगर आपको ये लग रहा है कि TikTok को कम्प्लीटली बैन करने का जो भारत सरकार ने निर्णय लिया था तो वो सिर्फ इसलिए था क्योंकि चीन भारत के लिए एक बड़ी एडवर्सरी की तरह है और चीन के बढ़ते हुए इन्फ्लुएंस को कंट्रोल करने के लिए भारत ने ये कदम उठाया। तो अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप पार्शली सही हैं, लेकिन बात सिर्फ यहाँ तक खत्म नहीं होती है और यही एकमात्र कारण नहीं है TikTok को बैन करने का, बल्कि कहानी इससे बहुत आगे तक जाती है। और जैसे कि हमने आपको शुरू में ही कहा कि भारत के बाद और भी कई सारे देश हैं जिन्होंने TikTok को कम्प्लीटली या फिर पार्शली बैन किया है और इन देशों में Australia, Belgium, Canada, France, New Zealand, UK, Afghanistan, Nepal, Taiwan और अधिकतर नेटो कंट्रीज़ भी आती हैं।
और इनमें से कुछ देशों ने इसे पूरी तरह से बैन किया है, जबकि कुछ ने सरकारी कामकाज में लगे लोगों के डिवाइसेस से इसे हटा दिया है, यानी कि एक तरह का पार्शियल बैन। अभी हाल ही में अमेरिका के डायरेक्टर ऑफ नेशनल इंटेलिजेंस के ऑफिस से एक रिपोर्ट पब्लिश की गई थी, जिसमें यह बताया गया कि ऐसे कई सारे TikTok अकाउंट्स हैं जिनको चाइनीज़ गवर्नमेंट के प्रोपेगेंडा आर्म के द्वारा रन किया जाता है और इनके माध्यम से 2022 में अमेरिका के मिड टर्म इलेक्शन साइकिल के दौरान अमेरिका की दोनों पॉलिटिकल पार्टीज़ के कैंडिडेट्स को टारगेट किया गया था। अमेरिका की इसी रिपोर्ट में मेलाइन इन्फ्लुएंस ऑपरेशन नाम से एक सेक्शन है, जिसमें यह बताया गया कि कैसे जो बीजिंग है वो चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी के गोल्स को सपोर्ट करने के लिए दुनिया भर में अपने इन्फ्लुएंस पोस्चर को एक्सपेंड कर रहा है। और पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना यानी कि PRC का उद्देश्य है अमेरिका की लीडरशिप को लेकर लोगों के अंदर डाउट क्रिएट करना, लोकतंत्र को कमज़ोर करना और चीन के इन्फ्लुएंस को एक्सटेंड करना। और ये तो आप सभी जानते होंगे कि जो ये 2024 है ये चुनावी लोकतंत्र का वर्ष है, जहां दुनिया भर में कुछ देशों में चुनाव हो चुके हैं और कुछ देश चुनावों के लिए खुद को तैयार कर रहे हैं, जिनमें भारत भी आता है। और चिंता इस बात की भी जताई गई है कि जो चाइना है वो साइबर वॉरफेयर को एक्सटेंसिवली यूज़ करके अपने इन्फ्लुएंस को दुनिया भर में बढ़ाना चाहता है और अपने इस गोल को अचीव करने के लिए वो TikTok जैसी एप्लीकेशंस का सहारा ले रहा है। ये बात आप सभी को पता होगी कि जो चाइना है वहाँ पे चलता है अथॉरिटेरियन रूल, जिसे हिंदी में कहते हैं अधिनायकवादी शासन, यानी कि सरकार का एक ऐसा रूप जो कि लोगों के सार्वजनिक और निजी जीवन के सभी पहलुओं को नियंत्रित करके राजनीतिक दलों और विचारधाराओं का विरोध करने पर रोक लगाता है। और जिस देश के अंदर इस तरह का शासन होता है तो उस देश के सभी नागरिक राज्य के पूर्ण अधिकार के अधीन होते हैं। और चाइना में भी बिल्कुल ऐसा ही है, वहाँ पे दूसरे देशों की तरह लोकतांत्रिक चुनाव नहीं होते हैं और वहाँ के लोगों को अपनी सरकार चुनने का कोई भी अधिकार नहीं है। बाकी चीन जो कि अपने वहाँ किसी भी तरह के लोकतांत्रिक चुनाव की अनुमति नहीं देता है, लेकिन ऐसे में जो चीन है वो दूसरे देशों के लोकतांत्रिक चुनाव में हस्तक्षेप करने का प्रयास जरूर करता है। और हाल ही के समय में ऐसे कई सारे एविडेंस सामने आए हैं जो कि ये साबित करते हैं कि TikTok चीन की इस गोल को अचीव करने के लिए उनके इंफॉर्मेशन वॉरफेयर टूल किट के सबसे एक्सटेंसिव आर्सेनल में से एक है। और TikTok के खतरे को समझने के लिए पहले ये समझते हैं कि TikTok को कब और किसने बनाया था, यानी कि इसका ओरिजिन क्या है। तो सितंबर 2016 में डोइन नाम से एक चाइनीज़ ऐप को लॉन्च किया गया था, जो कि मार्केट में आते ही बेहद ही जल्द पॉपुलर भी हो गया। और ये एक वीडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म था और इसकी पॉपुलैरिटी को देखते हुए इस एप्लीकेशन की पेरेंट कंपनी जिसका नाम है बाइट डांस, तो इसने 2017 में TikTok नाम से एक सेम एप्लीकेशन लॉन्च करी। यानी कि जो ये डोइन और TikTok है ये लगभग एक ही तरह का प्लेटफॉर्म है, लेकिन जो डोइन है उसे केवल चाइना के लोगों के लिए बनाया गया है, जबकि TikTok को इंटरनेशनली लॉन्च किया गया। TikTok जो कि लोगों को म्यूज़िक के साथ शॉर्ट वीडियो बनाने और उन्हें शेयर करने की फैसिलिटी देता था, और ये एप्लीकेशन देखते ही देखते पूरी दुनिया में बेहद ही जल्द फेमस हो गई। यहाँ तक कि ये फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब के बाद 4th number की सबसे पॉपुलर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भी बन गई। और वर्तमान समय में वर्ल्ड वाइड TikTok के 2 बिलियन यूजर्स हैं और 2016-17 के बाद से TikTok को 3 बिलियन से अधिक बार डाउनलोड किया गया है। और ये डेटा ये बताने के लिए काफ़ी है कि दुनिया भर में TikTok का कितना ज़्यादा क्रेज़ है।
लेकिन अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि TikTok की जो पेरेंट कंपनी है बाइटडांस, जो कि एक चाइनीज़ कंपनी है जिसका हेडक्वार्टर भी बीजिंग में है और ये ऑपरेशंस भी बीजिंग से ही परफॉर्म करती है, लेकिन ये जो कंपनी है चीन में रजिस्टर्ड नहीं है, बल्कि ये रजिस्टर्ड है केमैन आइलैंड्स में। और ऐसे में इस कंपनी द्वारा बनाई गई इसकी वायरल एप्लीकेशन TikTok को संदेह भरी नज़रों से देखना जरूरी हो जाता है, क्योंकि इसके फाउंडर्स और इन्वेस्टर्स तो चाइनीज़ हैं, लेकिन वे वहाँ पर रजिस्टर नहीं है। और ऐसे में एक आम भावना अक्सर रही है कि चाइना की जो कम्युनिस्ट पार्टी है तो वो चीन में मौजूद कई सारे प्रोमिनेंट कंपनीज़ में किसी न किसी तरह से इन्वॉल्व रहती है। और ये बात खास तौर पर नोटिस में तब आई थी जब वेस्टर्न कंट्रीज़ ने चाइनीज़ कंपनी हुआवे पर रिस्ट्रिक्शंस लगाने शुरू किए थे। बाकी पास्ट में TikTok पर चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी के ऑफिशियल्स का कंट्रोल देखा गया है और नवंबर 2021 में TikTok की पेरेंट कंपनी बाइटडांस के को फाउंडर यांग आईमिंग को चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी के प्रेशर के चलते कंपनी से हटना पड़ा था, क्योंकि चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी चाहती थी कि जो कंपनी की अथॉरिटीज़ हैं तो वो उनकी पार्टी लाइन के अकॉर्डिंग चले और उनके ही आइडियाज़ और पॉलिसीज़ को सपोर्ट करे। और अब ये जानते हैं कि आखिर TikTok किस तरह से एक सिक्योरिटी थ्रेट है। तो ये बात है सितंबर 2022 की, जब यूएस सीनेट में एक हियरिंग के दौरान TikTok की सीओओ यानी कि chief operating officer Vanessa Pappas जवाब देने के लिए मौजूद थी। इस सुनवाई के दौरान उन्हें यूएस सेनेटर्स के टफ क्वेश्चंस का सामना करना पड़ा और इस दौरान जब वेनेसा पेपेस से उनकी पेरेंट कंपनी के साथ चीन के साथ रिश्ते होने पर प्रश्न पूछा गया तो उनका यह क्लेम था कि TikTok पर यूज़र डेटा को कोई भी नुकसान नहीं है। लेकिन हाँ, उन्होंने इस बात को स्वीकार किया था कि चाइनीज़ एम्प्लॉयज़ के अमेरिकन यूज़र्स के डेटा तक पहुंच है जो कि सेंसिटिव नेचर का है। और फिर जून 2023 में वेनेसा पेपेस ने TikTok से ही रिज़ाइन दे दिया। फिर बाद में TikTok को लेकर और भी मल्टीपल इन्वेस्टिगेशंस हुई और जिसमें ये बात सामने आई कि जो TikTok है वो अपने प्लेटफॉर्म पर कुछ कंटेंट्स को सेंसर करता है और ये खास करके वही कंटेंट होता है जिसमें चीन को क्रिटिसाइज़ किया गया हो या फिर कुछ ऐसी चीज़ें हों जो कि चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी को नेगेटिव लाइट में दिखाती हो, या फिर आप ऐसे भी कह सकते हैं कि एक ऐसा कंटेंट जो कि चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी की पोल खोलता हो, उसे एक्सपोज करता हो। और फिर इसके बाद Network Intelligence Research Institute and University of Rutgers द्वारा एक डिटेल्ड इन्वेस्टिगेशन की गई और उनकी रिपोर्ट से बात सामने आई कि जो TikTok है जो कि एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म है तो उसके अंदर कुछ ऐसी विसंगतियां पाई गई हैं जो कि चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी के जियो स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स के अनुरूप है। आसान शब्दों में कहें तो इस स्टडी से ये पता चला कि चाइना अपने वहाँ जिन जिन टॉपिक्स को सेंसर करता है तो वही टॉपिक्स TikTok पर भी नहीं दिखाए जाते हैं और चाइना सिर्फ उन्हीं कंटेंट को अलाउ करता है जिससे उसके इंटरेस्ट फुलफिल होते हों। TikTok पर उन वीडियो कंटेंट को ब्लॉक किया जाता है जो कि Uyghurs, Tiananmen Square, Tibet, Hong Kong, Taiwan और साउथ चाइना सी इन चीज़ों से रिलेटेड होते हैं, क्योंकि सारे टॉपिक्स चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी के लिए बेहद ही ज़्यादा सेंसिटिव हैं और चाइना कभी भी नहीं चाहता कि इस पर कोई भी चर्चा करे। और इन्वेस्टिगेशन में TikTok एप्लीकेशन पर इस तरह की सेंसरशिप को बहुत ही सीरियस माना गया क्योंकि डेली करोड़ों लोग इस ऐप को यूज़ करते हैं। और पहले जो TikTok के ऑफिशियल्स ये कह रहे थे कि उनका चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी के लीडर्स के साथ कोई कनेक्शन नहीं है, तो ये सारी चीज़ें उस दावे को भी खारिज कर देती हैं।
इतना ही नहीं बल्कि TikTok पर उन कंटेंट को भी सेंसर किया गया जो कि चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी को क्रिटिसाइज़ करते हो। और इसलिए इस बात की संभावना हमेशा बनी रहती है कि एल्गोरिथम्स और जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से बॉट इन्फ्लुएंसर्स की आर्मी को क्रिएट करके चाइना TikTok जैसे प्लेटफॉर्म के माध्यम से लोकतांत्रिक देशों के अंदर प्रोपेगेंडा और फेक न्यूज़ की एक नई लहर को क्रिएट कर सकता है, जिससे उस देश के अंदर अस्थिरता का माहौल बने। और जो कि TikTok पर अपलोड होने वाले कंटेंट पर चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी का कंट्रोल है, तो इसलिए TikTok प्लेटफॉर्म से चीन के प्रोपेगेंडा को बिना चीन की परमिशन के हटाया भी नहीं जा सकता है। और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि बाकी के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल नहीं किया जाता है प्रोपेगेंडा और फेक न्यूज़ फैलाने के लिए, लेकिन फ़र्क यहाँ पर यह है कि अगर बाकी के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर इस तरह की चीज़ें होती हैं और अगर वो पकड़ में आ जाए तो उस पर एक्शन भी हो सकता है और उसको हटाया भी जा सकता है, लेकिन TikTok के केस में ऐसा होना बहुत मुश्किल है। और इसी वजह से TikTok एक बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट बन जाता है, क्योंकि ये चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी के इन्फॉर्मेशन वॉरफेयर और नैरेटिव वॉरफेयर में चीन के लिए एक बहुत बड़े हथियार की तरह है। और इसलिए इसी तरह के खतरे को भांपते हुए भारत ने इस TikTok को बैन करने का फैसला लिया था। और भारत समेत दुनिया भर में कई ऐसे देश हैं जो कि चाइना की TikTok के जरिए जासूसी करने, अपना नैरेटिव बिल्ड करने, अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाने, तो इस तरह की तकनीक को समझ चुके हैं। और जबकि अभी हाल ही में ताइवान में जो इलेक्शंस हुए थे तो इस इलेक्शन में भी चाइना पर ही आरोप लगे थे कि उसने TikTok के जरिए प्रोपेगेंडा प्रमोट करके ताइवान के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करी थी। और ताइवान भी चाइना द्वारा फैलाई गई फेक न्यूज़ और डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन से सफ़र कर रहा है। और हाल ही की कुछ रिपोर्ट से इस बात के पुख्ता सबूत मिले हैं कि चाइना का डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन ताइवान गवर्नमेंट के लिए प्राइमरी चैलेंजेस में से एक है। वैसे अगर आपको चाइना का डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन या फिर इंफॉर्मेशन वॉरफेयर के बारे में डिटेल में जानना है तो उसके लिए हम आपको रिकमेंड करेंगे defence squad की मोबाइल एप्लीकेशन पर उपलब्ध China Spam कैंपेन वाली एक खास सीरीज़, और जिसमें हमने डिटेल में बताया है कि कैसे चाइना इन्फॉर्मेशन को एक वेपन की तरह इस्तेमाल कर रहा है पूरी दुनिया में अपना इन्फ्लुएंस फैलाने के लिए। और ये स्पेशल वीडियो defence squad की सुपर ऐप पर एक्सक्लूसिवली उपलब्ध है और इस ऐप को डाउनलोड करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और अब वापस आते हैं वीडियो के मेन टॉपिक पर। तो आपके मन में एक प्रश्न ये भी आ सकता है कि इस तरह की टैक्टिक का इस्तेमाल करके चीन को फ़ायदा कैसे होने वाला है। तो देखिए, इसका उत्तर यह है कि जो चीन जैसी अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट्स होती हैं तो उनकी ये विचारधारा रहती है कि जो डेमोक्रेटिक फोर्सेस है वो अपने रेस्पेक्टिव कंट्रीज़ में इलेक्शंस ना जीते, क्योंकि अगर वो इलेक्शंस जीतती हैं तो चीन के लिए बहुत मुश्किल होगा उस देश पर अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाना या उस गवर्नमेंट को अपने इन्फ्लुएंस के अंडर लेना। तो ऐसे में जो चाइना है वो उस पर्टिकुलर कंट्री की गवर्नमेंट या फिर वहाँ के कुछ पॉपुलर कैंडिडेट्स को अनस्टेबल करने की कोशिश करता है जिन्हें वो पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि जो डेमोक्रेटिक कंट्री है वो फ्रीडम ऑफ स्पीच, फ्री और फेयर इलेक्शन और जस्टिस पर जोर देती है, लेकिन जो अथॉरिटेरियन रिजीम होती है वो इसका ठीक उल्टा करती है। इस रिजीम में ना तो लोगों को बोलने की आज़ादी होती है और ना ही सरकार चुनने की। तो इसलिए चाइना की कोशिश रहती है कि वो इस तरह के टैक्टिक्स का इस्तेमाल करके दूसरी कंट्रीज़ के इलेक्शंस में दखल दे और वहाँ पर अपने पसंद के व्यक्ति या अपने पसंद की पार्टी को सत्ता में लाए, पावर में लाए, जिससे उसे लॉन्ग टर्म में पॉलिटिकल के साथ साथ इकोनॉमिक बेनिफिट हो।
इसके अलावा TikTok जैसी चाइनीज़ एप्लीकेशंस प्राइवेसी को लेकर भी चिंताएं बढ़ाती हैं, क्योंकि यूज़र के सेंसिटिव डेटा को कलेक्ट करके पर्टिकुलर इंडिविजुअल यूज़र्स को टारगेट कर सकती है और जो कि उस पर किसी तरह की सर्विलेंस करने से कम नहीं है। आप खुद ही सोचिए कि आप कभी ऐसा चाहेंगे कि कोई कंपनी या कोई दूसरे देश की सरकार आप पर हमेशा निगरानी रखे, और निगरानी भी सिर्फ इसलिए ताकि उसको आपसे कुछ ऐसा मिल सके जिसके माध्यम से वो आपको अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करे। बल्कि दुनिया भर के कई देशों में ऐसा भी पाया गया है कि जो TikTok जैसी एप्लीकेशन है तो इसका इस्तेमाल करके कुछ सेक्सुअल प्रेडेटर्स हैं जो कि यंग कंटेंट क्रिएटर्स को निशाना बनाते हैं, जिससे उनकी सुरक्षा खतरे में पड़ती है और लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम भी क्रिएट होती है। बाकी अमेरिका के director of national intelligence office की इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक अमेरिका में 150 मिलियंस के आसपास सिटीजन्स हैं जो कि TikTok का इस्तेमाल कर रहे हैं और जो कि उनकी पॉपुलेशन का लगभग 50% है। और ये वही पॉपुलेशन है जो कि इस वर्ष अमेरिका में होने वाले इलेक्शंस में भी भाग लेगी। और अगर आप खुद ही सोचिए अगर किसी देश की आधी से ज़्यादा पॉपुलेशन TikTok जैसे एप्लीकेशन के माध्यम से चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी के इन्फॉर्मेशन वॉरफेयर में फंस जाती है, उससे इन्फ्लुएंस हो जाती है, तो उस देश के सरकार चुनने की प्रक्रिया में कितने बड़े बदलाव हो सकते हैं। और अगर एक गलत सरकार आ जाए तो वो पूरे देश को डुबाने के लिए पर्याप्त होती है। और भारत के आस पड़ोस में कुछ एग्जाम्पल्स ऑलरेडी हैं और कुछ तो रिसेंट के ही हैं। बाकी अभी तक TikTok पर जितने भी इन्वेस्टिगेशन सामने आए हैं तो उसके आधार पर पॉलिसी मेकर्स ये मानते हैं कि चाइना द्वारा TikTok का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है और इसमें पॉसिबिलिटी है कि अमेरिका की जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस है तो उसको चीन इस ऐप के द्वारा मैनिपुलेट कर सकता है और इस मैनिपुलेशन से अमेरिकन डेमोक्रेसी को खतरा हो सकता है। इसलिए डेमोक्रेसी को प्रोटेक्ट करने के लिए अमेरिका में TikTok पर बैन लगाना ज़रूरी है और इस बैन से दूसरे देशों का भी हौसला बढ़ेगा और वो भी अपने देशों में इस ऐप पर कार्रवाई करने की हिम्मत करेंगे, क्योंकि चाइना के दबाव और प्रभाव की वजह से बहुत से छोटे देश हैं जो कि एक्शन नहीं ले पाते हैं। तो अगर शॉर्ट में कहा जाए तो TikTok का इतने बड़े लार्ज स्केल पर यूज़र बेस होना एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट है, क्योंकि अलग अलग इन्वेस्टिगेशंस इस बात को क्लियर कर चुकी हैं कि चाइना की कम्युनिस्ट गवर्नमेंट इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल फेक न्यूज़ फैलाने, अपना प्रोपेगेंडा फैलाने और दूसरी कंट्रीज़ के लोकतांत्रिक प्रक्रिया में दखल देने के लिए भी कर रही है। और कई सारे देशों के द्वारा इस पर बैन से न सिर्फ इसके parent company ByteDance affect हुई है, बल्कि इससे दुनिया भर में डेटा प्राइवेसी और National Security को भी हाईलाइट किया गया है। और TikTok का दुनिया भर में बैन होना चाइना की कम्युनिस्ट गवर्नमेंट के लिए कितना बड़ा नुकसान है तो उसका अंदाज़ा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि TikTok के बैन का चाइनीज़ गवर्नमेंट बहुत ही स्ट्रांगली अपोज करती है और उसके द्वारा दुनिया भर की दलीलें दी जाती हैं इस बात को साबित करने के लिए कि TikTok को जो दुनिया भर की कंट्रीज़ बैन कर रही हैं तो वो सही नहीं है। और जबकि विडंबना तो ऐसी है कि चीन अपने वहाँ खुद दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे कि यूट्यूब, ट्विटर, फेसबुक तो उनको अपने वहाँ चलने नहीं देता है, और फिर भी चीन ये चाहता है कि जो चाइनीज सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं वो दुनिया भर में चलें। और अगर अमेरिका भी TikTok को पूरी तरह से बैन कर देता है तो फिर इस बात की संभावना भी ज़्यादा है कि फिर और भी कई सारी चाइनीज़ एप्लीकेशंस हैं जिनका नंबर आएगा बैन होने का। तो इसलिए भी ये चीन के लिए चिंता का विषय है कि वो नहीं चाहेगा कि TikTok कभी बैन हो, क्योंकि TikTok का बैन होना एक तरह से चीन की इन्फॉर्मेशन वॉरफेयर में उसके बड़े हथियारों में से एक का कम हो जाना है। और बाकी इसी नोट के साथ हम इस वीडियो को एंड करना चाहेंगे। बाकी आप कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताना है कि आप में से किस किस ने TikTok एप्लीकेशन यूज़ करी है, और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बाकी कोई भी सुझाव या सवाल हो तो उसके लिए कमेंट सेक्शन ओपन है। बाकी जल्द ही मिलेंगे नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।